बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम Dr Waheed Ahsan है। आज की इस वीडियो सेशन में आपको बताना है कि आप गाय भैंसों और भेड़ बकरियों में April k mahine ma kon si vaccine kar sakte hain। तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं गाय और भैंसों में। तो अगर आपने March k mahine में या इसमें February k mahine में अगर आपने चौड़े मार की वैक्सीन नहीं की तो वो अब लाज़मी कर लें, क्योंकि अब अप्रैल का महीना है, इसमें वैक्सीन लाज़मी करनी चाहिए, क्योंकि फिर आगे अप्रैल के एंड में या मई के शुरू में और फिर जून तक जो है ना वो चौड़े मार का ख़तरा होता है। चौड़े मार एक बड़ी ख़तरनाक बीमारी है जिसमें जानवर के जो हैं वो स्केलेटल मसल्स, जो ये पट्ठे होते हैं, ख़ास तौर पे टांगों के पट्ठे मसल्स या फिर जो है वो रिब केज के मतलब जो पसलियाँ हैं उनके, या फिर गर्दन के ख़ास तौर पे। वैसे किसी भी स्केलेटल मसल पे अटैक हो सकता है, लेकिन इन तीन जगहों पे बहुत ज़्यादा अटैक होता है। तो वो पट्ठे गल जाते हैं और मखसूस किस्म के ये जो बैक्टीरिया है क्लॉस्ट्रीडियम जो है वो, उसकी वजह से ये जहर रिलीज़ करते हैं, जिसकी वजह से पट्ठे गल जाते हैं और पट्ठे गलने की वजह से जो है वो साथ जो है वो जहर खून में भी शामिल हो जाता है। तो उस खून में शामिल होने की वजह से जानवर की जो है वो डेथ होने का ख़तरा होता है। और अक्सर जो है ख़ास तौर पे छोटे जो बच्चे हैं, बछड़े या कटे वगैरह, तो उनकी डेथ हो जाती है, उनको बचाना बहुत मुश्किल हो जाता है। और सडन डेथ भी देखी गई है कि अचानक जो है इसकी वजह से डेथ हो जाती है। तो इसकी वैक्सीन लाज़मी कर लें। बी की वी के नाम से आती है ब्लैक वाटर वैक्सीन, ये सरकारी अस्पतालों में भी अवेलेबल है, तो वहाँ से भी आप ले सकते हैं। प्राइवेट लेना चाहते हैं तो प्राइवेट ले लें। इसमें एक चीज़ की इंश्योरिटी करें कि जो है वो कोल्ड चेन मेंटेन हो। तो इसकी जो डोज़ है वो वैक्सीन की जो वायल है उसके ऊपर लिखी होती है। जनरली जो है वो दो सीसी होती है छोटे इसके लिए बछड़े या कटरों के लिए आपने जिल्द में लगानी है, और बड़े जानवरों के लिए अक्सर जो है वो पाँच सीसी होती है, तो वो भी जिल्द में लगती है। एक और वैक्सीन है क्लॉस्ट्रीवैक्स या टॉक्सीपरा, ये दो और वैक्सीनों के नाम मैं बता रहा हूँ। इनमें भी जो है वो चौड़े मार के ख़िलाफ़ जो है वो वैक्सीन पाई जाती है, तो वो भी आप लगा सकते हैं, क्लॉस्ट्रीवैक्स या फिर टॉक्सीपरा। तो इसकी जो डोज़ है वो गाय भैंस में जो है वो पाँच सीसी है, जिल्द में लगानी है। अब बात करते हैं जी भेड़ और बकरियों की। अगर आपने जो है वो भेड़ और बकरियों में ई टी वी एंटीरोटॉक्सीमिया, जिसे अंतड़ियों का जहर भी कहते हैं, उसकी वैक्सीन कराए हुए अगर आपको चार महीने से ज़्यादा हो गए हैं तो वो आप कर लें वैक्सीन ई टी वी की, तो ये भी सरकारी अस्पतालों से मिल जाती है। नहीं तो अगर आप ये क्लॉस्ट्रीवैक्स या जो है वो इसमें टॉक्सीपरा के नाम से जो वैक्सीन आती है तो उसमें भी इस अंतड़ियों के जहर के बारे में जो है वो वैक्सीन पाई जाती है, तो वो भी आप लगा सकते हैं। तो इसकी जो डोज़ रेट है वो है दो सीसी जो आपने जिल्द के अंदर लगानी है।
इसके अलावा जो है अगर आप सरकारी अस्पतालों से लेना चाहते हैं या प्राइवेट लेना चाहते हैं तो उनकी जो डोज़ रेट है वो ऊपर लिखी होती है वैक्सीन के ऊपर। तो जनरली जो है वो दो सीसी होती है ज़ेर जिल्द। तो आप ये प्रेग्नेंट को भी लगा सकते हैं, जो गब्भन भेड़ बकरियाँ हैं उनको भी लगा सकते हैं। इसी तरह गाय भैंस की जो है वो भी आप गब्भन को लगा सकते हैं, बशर्त ये कि जानवर जो है सेहतमंद हो, कमज़ोर ना हो, क्योंकि बाज़ औक़ात कमज़ोरी की वजह से, ख़ुराक की कमज़ोरी की वजह से, कमी की वजह से जो है वो जानवरों में रिएक्शन हो सकता है। तो बहरहाल इतना चांस नहीं है, एहतियातन आप रख लें। फैनविल का इंजेक्शन होता है जो है अगर किसी को हो जाए, गाय भैंस को अगर एलर्जी हो जाए तो आप उसको पंद्रह सीसी लगा दें गोश्त में, और अगर भेड़ बकरी को हो जाए तो उसमें आपने जो है वो दो सीसी आपने गोश्त में लगाना है। ये एलर्जी की सूरत में बता रहा हूँ आपको। तो अगर ईटीवी करवाए हुए आपको चार महीने से कम हुए हैं तो फिर आप जो है वो पीपीआर की वैक्सीन करेंगे जो भेड़ बकरी हैं उनमें। तो इसकी जो डोज़ रेट है वो भी दो सीसी है जिल्द में लगेगी, क्योंकि आगे पीपीआर का भी सीज़न शुरू हो रहा है। जब बारिशें शुरू होंगी जून जुलाई में, इस दौरान जो है वो ख़तरा है। तो इसलिए अभी से वैक्सीन कर लें, क्योंकि आजकल भी बारिशें हो रही हैं, तो ये वैक्सीनें आप लाजमी कर लें। मज़ीद भी अगर आपके ज़हन में कोई सवाल है, क्वेश्चन है, तो आप कमेंट्स में या मेरे व्हाट्सएप नंबर पे पूछ सकते हैं। तो दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह आपका निगहबान हो। अल्लाह हाफ़िज़।